सुल्तान मुहम्मद तुगलक के अधिकारी जन खल्जी और तुगलक शास्कों ने भी सेना नाइकों को भिन भिन आकार के इलाकों के सूबेदार के रूप में नियुक्त किया। ये लाके इकता कहलाते थे और इन्हे संभालने वाले अधिकारी एक्तिदार या मुक्टी कहे जाते थे मुक्टी का फर्स था सैनिक अभियानों का नित्रित्व करना और अपने एकतों में कानून और वेवस्था बनाए रकना अपनी सैनिक सेवाओं के बदले वेतन के रूप में मुक्ती अपने इलाकों से राजस्व की वसूली किया करते थे राजस्व के रूप में मिली रकम से ही वे अपने सैनिकों को भी तनख्वाहत देते थे मुक्ती लोगों द्वारा एक कत्रित किये गए राजस्व की रकम का हिसाब लेने के लिए राज्य द्वारा लेखा अधिकारी नियुक्त किये जाते थे इस बात का ध्यान रखा जाता था कि मुक्ती राचे द्वारा निर्धारित कर ही वसूलें और तैस संख्या की अनुसार सैनिक रखें जब दिल्ली के सुल्तान शेहरों से दूर आंतरिक इलाकों को भी अपने अधिकार में ले आए तो उन्होंने भूमी के स्वामी सामन्तों और अमीर जमिदारों को भी अपनी सत्ता के आगे जुकने को बाद्धे कर दिया स्थानिय सामन्तों से कर लगाने का अधिकार चीन लिया गया बलकि स्वैम उन्हें भी कर चुकाने को बाद्धे किया गया कुछ पुराने सामंद और जमीदार राजस्व के निर्धारां और वसूली अधिकारी के रूप में सल्तनत की नौकरी करने लगे राज में उस समय तीन तरह के कर्थे क्रिशी पर जिसे खराज कहा जाता था और जो किसान की उपच का लगभग पचास प्रतिशत होता था मवेशियों पर घरों पर इस उप महादीब का काफी बड़ा हिस्सा दिल्ली के सुल्तानों के अधिकार से बाहर ही था दिल्ली से बंगाल जैसे सुदूर प्रांतों का नेंतरण कठिन था दक्षन भारत की विजय के तुरंत बाद ही वह पूरा क्षेत्र फिर से स्वतंत्र हो गया था यहां तक की गंगा के मैदानी इलाके भी घने जंगलों वाले ऐसे क्षेत्र थे जिन में पैठने में सुल्तान की सेनाएं अक्षम थी अलावदीन खलजी और मुहम्मद तुगलक इन इलाकों पर जोर जबरदस्ती से अपना अधिकार जमातु लेते थे पर वो अधिकार कुछी समय तक रह पाता था कर दोल्तान अपिकार जयो थे जिए्सेट्स